आज की रेसीपी है छोले पनीर जो खाने में बहुत ही तेश्टी है और आसनी से भी बन जाती है तो चलिए पटापट से बनाते हैं छोले पनीर चोले पनीर बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 100 गिराम पनीर और यहे छोले छोलो को हमने राद भर भीगा के इसे 5 सिटी होने तक कुकर में उबाल लिया है यहाँ पर हमने लिए थोड़ी सी मिर्ची, थोड़े से आदरक, थोड़े से लसुन और बारिक कटी हुई धनिया और दो तमाटर लिए जिसे हमने पहले ही काटके रखा है और यह दो कांदे हैं इसे भी हमने पहले ही काटके रखा है और कुछ गरम मसले हैं, तेज पत्ते, पाच्छे लॉंग, दो इलाइची, थोड़ी सी डाल चिनी, थोड़ी सी काली मीरी और एक चमच जीरा अब ग्यास पे प्यान रखे उस पे डाल देते हैं थोड़ा तेर और सबसे पहले हम पनीर को भून लेते हैं पनीर हमें जादा नहीं भूनना है, बस हलका सुनेरा कलर आने तक ही भून लेते हैं अब पनीर को साइट में कर देते हैं और प्यान में डाल देते हैं थोड़ा सा तेर, साथी डाल देते हैं हमारा कटा हुआ प्याज पनिर हमारा होचुकवाई इसे हम निकाल लेते हैं अब प्याज हमारा भून रहा है उसमें डाल देते हैं अधरक के तुकड़े, मिर्ची, लसुन और इने भी अच्छी तरह से भून लेते हैं अब इसे साइट में करके डाल देते हैं हमारा गरम मसाला और साथी डाल देते हैं थोड़ा सा तेल और इन्हें भी अच्छी तरह से भून लेते हैं और इसमें डाल देते हैं कटे हुए तमाटर तमाटर को भी अच्छी तरह गलने तक भून लेना है अब मसाले हमारे भून चुके हैं अब हम ग्यास को आप कर देते हैं अब मसाले हमारे थंडे हो चुके हैं साथी लेते एक मिक्सी का जार और उसमें डाल देते हैं मसाले मसालों को हम बारिक पीस लेते हैं अब ग्यास पे कड़े रखे उसमें डाल देते हैं थोड़ा तेल और जैसे तेल गरम हो जाए उसमें डाल देते हैं तेज पत्ते, मारिक कटा हुआ कांदा, कांदे को अच्छी तरह से भून लीजिए, अब कांदा हमारा भून चुका है, उसमें डाल देते हैं मिर्ची पावडर, मिर्ची पावडर आप अपने हिसाब से डालें कम या जादा, अब डाल देते हैं इसमें थोड़ी से हल्दी औ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं, साथी डाल देते हैं हमारा पीसा हुआ मसाला, साथी डाल देते हैं गरम मसाला, एक चमच धनिया पावडर और इसे तेल छुटने तक अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए, मसाले हमारे तेल छोड़ने लग गए हैं इसे चलाते रहना है इसे नीचे लगने नहीं देना है अब इसमें डाल देते हैं हमारे उबले हुए छोले अब इसे पाँच मिनिट तक धीमियाच पर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजे और साथी डाल दीजे हमारे छोलो का उबला हुआ पानी ग्रेवी अप अपने हिसाफ से कीजे अब इसमें डाल दीजिए सौधानुसा नमक नमक डालने के बाद इसे पाँच मिनिट तक अच्छी तरह से पकने दीजिए अब छोले उबल चुके हैं उसमें डाल देते हैं एक चमच छोले मसाला और साथी डाल देते हैं पनीर पनीर डालने के बाद इसे थोड़ा सा मिक्स कर और साती डाल दीजे बारिक कटी धनिया डालने के बाद ग्यास को आप कर दीजे और इसे पाच मुनेट तक धक्के रख दीजे अब हमारे छोले पनिय तयार हो चुके है चैनल ओप स्थेजे इस इस अचले कर द सायं हो चुके है